देश की राजधानी दिल्ली के जंतर मंतर पर हमारे देश की बेटियां, हमारे देश का गौरव, अभिमान, महिला पहलवान बीते दो हफ्तों से धरना प्रदर्शन देती हुई नजर आ रही है। यह धरना प्रदर्शन है बीजेपी सांसद और डब्ल्यूएफआई के प्रमुख रह चुके, जी हां, अध्यक्ष पद से अब वह इस्तीफा दे चुके हैं, brijbhushan sharan singh. Brijbhushan sharan singh पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया गया है। ऐसे में देखा जाए तो बीजेपी इस वक्त निशाने पर बनी हुई है, क्योंकि केंद्र में सत्ता में इस वक्त बीजेपी है और मोदी सरकार अब तक इस मामले में कोई अहम फैसला लेती हुई दिखाई नहीं दे रही है। ऐसे में देश के प्रधानमंत्री से अब तक कई बार बड़ी मांग करती हुई नजर आ चुकी हैं sakshi malik, vinesh phoghat, बजरंग पूनिया और संगीता फोगाट के साथ साथ तमाम महिला पहलवान। अब यहां पर देखा जाए सुप्रीम कोर्ट में ये मामला बंद हो चुका है और अब जल्द ही वह निचली अदालत की तरफ रुख करती हुई देखी जा सकती है। लेकिन इसी बीच दिल्ली पुलिस की कार्रवाई के दौरान यहां पर आ, महिला पहलवानों की तरफ से पत्र भी लिखे जा रहे हैं। इस खास रिपोर्ट के जरिए आपको बताएंगे कि किस तरीके से अब लपेटे में आ चुकी हैं केंद्रीय मंत्री smriti irani. नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रही हैं next9news. दरअसल बीते कुछ महीनों पहले, बीते साल ही स्मृति ईरानी की बेटी पर कुछ आरोप लगाए गए थे कांग्रेस के नेताओं की तरफ से और तब स्मृति ईरानी डंके की चोट पर अपनी बात रखती हुई देखी गई थी। लेकिन आज जब बात आई है हमारे देश की बेटियों की, महिला पहलवानों की, तो स्मृति ईरानी चुप्पी साधी हुई नजर आई। ऐसे में देखा जाए तो बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं के साथ साथ आम आदमी पार्टी और तमाम विपक्षी दल उन पर टिप्पणियां करते हुए देखे जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि जंतर मंतर पर vinesh phoghat ने अपनी बात रखी कि यहां धरने पर बैठे हुए अब उन्हें बाईस दिन हो चुके हैं, लेकिन अब तक बीजेपी से कोई नेता हमारे पास नहीं आया है। इस दौरान यहां पर स्मृति ईरानी के साथ बीजेपी की महिला सांसदों को एक पत्र लिखा गया है, brijbhushan sharan singh के खिलाफ कार्रवाई हो, उनकी गिरफ्तारी हो। पहलवानों का कहना है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाने वाली ये महिला सांसद हमारे दुख में शामिल हो और हमारा साथ दें। इतना ही नहीं, सोलह मई को देशभर के जिला मुख्यालयों पर एक दिन के सत्याग्रह करने की मांग की गई है। जंतर मंतर पर vinesh phoghat ने प्रेस के दौरान साफ तौर पर कहा है कि आज हमें बाईस दिन हो गए, लेकिन अब तक बीजेपी से कोई भी नेता हमारे पास नहीं आया, कोई महिला सांसद नहीं आई। जो लोग बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते हैं वो लोग हमारे इस दुख में शामिल नहीं हुए। अब देखा जाए तो यहाँ पर एक ओपन लेटर लिखा गया है और उनसे मदद मांगेंगे। जी हाँ, यहाँ पर पहलवानों का कहना है कि अब उनके घर लेटर पहुंचाएंगे। sakshi malik कहती हैं कि हम सभी समाज के लोगों से समर्थन मांगते हैं, हमारी लड़ाई में साथ दें और हम लोग जो आरोप लगा रहे हैं वो सही कर रहे हैं। तो ऐसे में देखा जाए पहलवानों ने जो पत्र लिखा है इसमें लिखा है कि भारत की हम महिला पहलवानों का भारत के पहलवान महासंघ के अध्यक्ष के द्वारा उत्पीड़न किया गया।
और ऐसे में उनका कहना साफ तौर पर रहा है कि महासंघ के अपने लंबे समय तक अध्यक्ष रहने के दौरान उन्होंने कई बार पहलवानों के साथ इस तरीके का व्यवहार किया। कई बार पहलवानों ने अपनी आवाज को बुलंद करने की कोशिश की, लेकिन उनकी ताकत ने पहलवानों का भविष्य बर्बाद कर दिया। न्याय तो छोड़िए, न्याय की बात तो छोड़ ही दीजिए। अब यहाँ पर यह भी लिखा गया है कि पानी नाक से ऊपर जा चुका है, हमारे पास महिला पहलवानों की इज्जत के लिए लड़ने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। उनका कहना साफ तौर पर रहा है कि अपनी गरिमा के लड़ने के लिए फैसला किया गया है और हम बीते 20 दिनों से जंतर जंतर मंतर पर बैठे हैं। और उनका कहना है कि सत्तारूढ़ दल की संसद की महिला सदस्य होने के नाते हमें आपसे बहुत ही उम्मीदें हैं, हम आपसे हमारी उम्मीद, हमारी मदद करने का अनुरोध करते हैं। न्याय के लिए हमारी आवाज़ और हमारी गरिमा को बचाओ, हमारा मार्गदर्शन करने के लिए आप लोग जंतर मंतर पहुंचने के लिए कुछ समय जरूर निकालें। यानी कि अब महिला सांसदों को और स्मृति ईरानी को ओपन लेटर लिखा गया है महिला पहलवानों की तरफ से। अब देखना यही दिलचस्प होगा कि आखिरकार यहाँ पर स्मृति ईरानी का क्या कुछ अहम फैसला होता है। क्या वह खुलकर सामने आएंगी? क्या महिला पहलवानों से मिलने वह जंतर मंतर पहुंचेंगी? क्या महिला सांसद उनसे मिलने पहुंचेंगी या फिर नहीं? ये देखना काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है और 2024 के लोकसभा चुनाव पर भी इसका कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ सकता है। इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।